नमस्कार साथियों जन्व दिन की हर्तिक सुभकामना है उन दोस्तों के लिए जिनका आज जन्व दिवस है तो चलते हैं दोस्तों आज मैं चर्चा करने वाला हूँ सिक्को इंडेस्ट्रीज पर जिसका की सेर प्राइस सामने दिख रहा होगा 86 रुपीज पिछले ट्रेडिंग डे में 3 रुपए 67 पैसे डाउन होकरके 86 रुपए पे आ गया था इसका हेट क्वाटर अमादाबाद में है जो की इंडिया में परता है और अस्थापना 1997 में हुगा था और सबसिडियरीज कंपनी सिमकॉन लिमिनेटार्स प्राइवेट लिम्टेड सिक्को ट्रेड लिंक प्राइवेट लिम्टेड एक आवस्यक सुचना मैं विडियो बनाता हूं वल्ली वन नॉलेज परपस इन्वेस्टमेंट अपने बुद्धी विवेका अनुसारी करिये दोस्तो चलते है दोस्तो ज पचासी रूपई या असी पैसा यानिकि 85 रूपई 80 पैसे मार्केट कैप 144 करोड का करेंट प्राइस 85 रूपई 80 पैसे बुक वैलू 16 रूपी 60 पैसे टेस्टॉप पी 24.8 का है और आरोसी 20.7 परसेंट का और आरोई 15.7 परसेंट का आरोसी आरोई दोनों अच्छा है ऐसे स्टॉप के लिए 22 का हाई लोग अगर देखते हैं इसे स्टॉप का सेर प्राइस तो 125 रूपई और 100 रूपई 10 पैसर फेस मेलू 10 रूपई का है देख सकते हैं सिको इंडेस्ट्री लिमिटेड बायो एग्रो रसायन कीट नासक उरुबरग बीज श्प्रेयर पैकेज charging, machinery और FMCG उत्पादो आधी का निर्मान, व्यापार और निर्याद करता है तो तीनों करता ही है, निर्मान भी करता है, व्यापार भी करता है और निर्याद भी करता है, जैसा कि आपके स्क्रीन पर दिख रहा है वन येर का प्राइस चार्ट जो की सू हो रहा है उसके अनुसार से और अभी मार्केट का ट्रेंड जो बना हुआ है उसके अनुसार से इस शेर में और गिरावट आ सकती है बाकी investment अपने बुधिविवे का अनुसार ही करिए दोस्तों अब एक नजर डालते हैं इसके quarterly result पे तो सेप्टेमबर 2024 का अनुसार 15 करोड 32 लाग का sales किया expense 12 करोड 28 लाग का जिसके वज़े से operating profit 3 करोड 4 लाग और other income नाम मात्र का है 5 लाग का और interest 11 करोड का depreciation 17 लाग का जिसके वज़े से profit before tax 2 करोड 81 लाग tax भी paid किया net profit यानि कि tax paid करने के बाद में 2 करोड 10 लाग EPS एक रुपए 25 पैसे तो profit making company है और balance sheet पर ध्यान देते हैं तो पता चलता है सेप्टेंबर 2024 का नुसा है equity capital इसके पास में 16 करोड 80 लाग का है reserve इसके पास में 16 करोड 20 लाग का ब्रोइंग चार करोड 5 लाग का अधर liability अठारा करोड 77 लाग का टोटल लाइबिलिटी 55 करोड 82 लाग का जिसमें की fixed asset तीन करोड 88 लाग investment एक करोड 30 लाग का total asset अगर देखते हैं तो दिन परती दिन बढ़ते करम में हैं कब से तो मार्च 2022 के बाद से अभी करेंट में 55 करोड 82 लाग का total asset है इस company की यह stock SS rainy में है जिसमें की प्रमोटरों का holding काफी अच्छा बना हुआ है जैसा कि स्क्रीन के है सेप्टेंबर 2024 का अनुसार प्रमोटर का holding 71.45 परसेंट का है और एफाइज का 0.79 परसेंट उसके बाद में public के पास में बचा हुआ जो कि 27.76 परसेंट का है नंबर ओफ सेर उन्डर्स ता 18,554 यानि कि अभी भी यह ज्यादा फेमस stock नहीं है यानि कि company ज्यादा फेमस नहीं दिख रही है इन्बेस्टरों के अनुसार से बाकी इसमें latest update news financial result update है जो कि 26 अक्टूबर 2024 का ही है सिकों इंडर्स्ट्री लिमिटेड है submitted to the exchange the financial result for the period in debt September 30, 2024 तो September 30 को जो quarter 2 इंड हुआ है उसी का financial result update किया गया है यहीं इसमें news है बाकी ये company only one NAC पर listed है SIKKOK के नाम से अब एक जलक डालते हैं nacindia.com पर इस share पर तो इसका share price 86 रूपीज और जैसा कि delivery percentage है 50.36 परसेंट का overall सरांस के तोर पर इसे stock के बारे में मैं यहीं बोल सकता हूं कि अभी ये इसका share price और वी नीचे गिर सकता है बाकी investment अपने बुद्धिवय का अनुसार और सुझभुच का अनुसार ही करिए दोस्तों अब तक मेरे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद साथ ही फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए stock के साथ में तब तक के लिए नमस्कार